नमस्कार मित्रों, Ankita's education adda में आपका स्वागत है। और आज के वीडियो में मैं शेयर कर रही हूँ एक बहुत ही महत्वपूर्ण और रोचक हिंदी टीचिंग मटेरियल। इसके द्वारा हम बच्चों को उपसर्ग बहुत ही आसानी से पढ़ा सकते हैं। यहाँ पे हमने कार्डबोर्ड से एक बहुत ही आकर्षक गिटार बना लिया है और इसके बाद हम एक सर्कल और एक रेक्टेंगल पेपर का कटआउट लेंगे और सर्कल के सेंटर में पिन करते हुए यहाँ पे लगा देंगे। अब ये यहाँ पे हम लिखेंगे एक उपसर्ग, कु। कु एक उपसर्ग है। उपसर्ग वे शब्द या शब्द समूह होते हैं जो किसी दूसरे शब्द के पहले जुड़कर उसके अर्थ को परिवर्तित कर देते हैं। यहाँ पे कु का अर्थ होता है बुरा या खराब। अब यह किसी शब्द के आगे जुड़ेगा तो उसे बुरा या खराब में परिवर्तित कर देगा। जैसे पुत्र, अगर उसके आगे कु जुड़ गया, कुपुत्र यानी कि बुरा पुत्र, खराब पुत्र। इसी प्रकार से अगर हम दूसरा उदाहरण देखें, ख्याति, इसके आगे अगर कु जुड़ गई, कुख्याति अर्थात खराब ख्याति, बुरी ख्याति। कुरूप अर्थात खराब रूप। कुसंग खराब संगति। तो यहाँ पर एक उपसर्ग है कु। अब इसी प्रकार से हम बहुत सारे उदाहरण बना सकते हैं। इसके लिए हमें एक सर्कल और एक रेक्टेंगल शेप का पेपर का कटआउट बना लेंगे। यहाँ पर एक दूसरा है उपसर्ग सु। शु का अर्थ होता है अच्छा। तो यहाँ पे अब हम देख सकते हैं सुलेख, अच्छा लेख, सुपुत्र अच्छा पुत्र, सुगम्य अच्छा रास्ता, सुविचार अच्छा विचार, सुप्रभात अच्छा सुबह, सुलेख अच्छा लेख। इसी प्रकार से यहाँ पे हम सु का देखें। अब हम देखते हैं अर्ध। अर्ध कहीं लगेगा तो उसके अर्थ को आधा कर देगा, जैसे अर्ध चंद्र आधा चंद्र, अर्ध भाग आधा भाग, अर्ध गोलाकार आधा गोलाकार। इसी प्रकार से अर्धांगिनी, अर्धनारीश्वर अर्थात आधा नारी आधा ईश्वर। तो यहाँ पे अर्ध हो गया हमारा उपसर्ग। इसी प्रकार से महा, महा अर्थ होता है महान, महामानव महान मानव, महापुरुष महान पुरुष, महात्मा महान आत्मा, महाराजा महान राजा, महायज्ञ महान यज्ञ।